नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से PathFinder पे चल रही SAMADHAAN Prelims 2023 वाली इस सीरीज में, जिसमें कि हम लोग 100 most important current affair topics for UPSC 2023 को डिस्कस कर रहे हैं। बहुत सारे टॉपिक्स डिस्कस किए जा चुके हैं। आज का जो लेक्चर है इसमें मैं साइंस एंड टेक के ही कुछ और इंटरेस्टिंग टॉपिक्स आपके सामने लेकर के आया हूं। प्लीज़ इस वीडियो को देखिए। I know paper कल ही है और आपके पास समय कम है, लेकिन मैं इस वीडियो को 20 मिनट्स के अंदर अंदर खत्म कर दूंगा और 6 बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रेलेवेंट टॉपिक्स को कवर करने वाला हूं। कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ क्वेश्चन इनमें से डेफिनेटली आ सकता है। एक और वीडियो रह गई साइंस एंड टेक की, वो भी कुछ ही घंटों में चैनल पे आ जाएगी, तो प्लीज़ स्टे ट्यून्ड और रात को वो भी देखकर सो जाना। एंड, uh, हो सकता है कि कोई ना कोई चीज़ जो मैं शायद रिवाइज करवाऊं उसके बेसिस पे आपको कोई ना कोई क्वेश्चन देखने को मिले और आपका वो सवाल शायद सही हो जाए। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं दोस्तों। अगर आप हमें फॉलो करना चाहते हैं, ये टेलीग्राम चैनल है, फॉलो कर सकते हैं। लेक्चर की पीडीएफ नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी आपको, लिंक दिया गया है, वहां जाकर के डाउनलोड कर सकते हैं। बाकी Unacademy का रिजल्ट बड़ा शानदार आया है। अगर आप नेक्स्ट ईयर की तैयारी कर रहे हैं तो देख सकते हैं कि Unacademy के 333 लर्नर्स हैं जो कि इस बार फाइनल लिस्ट में जिन्होंने अपना नाम पाया है। और अगर आप भी तैयारी करना चाहते हैं तो आपके लिए लाया गया है अग्निपथ बैच, जिसमें कि मात्र 8000 रुपये में हम आपको संपूर्ण UPSC CSE की तैयारी करवा रहे हैं। फिर भले वो Prelims हो, फिर भले वो मेंस हो, भले वो मेंटोरशिप हो, भले वो इंटरव्यू गाइडेंस ही क्यों ना हो, हर चीज़ आपको 8000 रुपये में करवाई जा रही है। ये बैच जो है दोस्तों 5 दिन में शुरू होने वाला है। फ्रॉम 1 जून ये बैच शुरू होने वाला है। सजेस्ट यही करूंगा 1 जून के पहले एनरोल कर लो, बिकॉज 1 जून से क्लासेस लाइव होने वाली हैं, तो आप लाइव क्लासेस को मिस ना करिएगा। इसमें दोस्तों हिंदी बैच भी आने वाला है जो कि बाय द वे 15 जुलाई से स्टार्ट होगा। सो वो वाला बैच अभी स्टार्ट होने में समय है, 15 जुलाई से होगा, लेकिन उसमें भी सब चीज़ें मिल रही हैं, Prelims मेंस की गाइडेंस और साथ में आपको टेस्ट सीरीज भी अवेलेबल करवाई जाएगी। उसका भी कॉस्ट मात्र 8000 ही रखा गया है। एनरोल करते समय आप लोग मेरा कोड ANIUPSC इस्तेमाल कर सकते हैं। ऑल राइट, आज के लेक्चर में मैं डिस्कस करने वाला हूं ये वाले 6 टॉपिक्स को। नंबर 1 पे आता है ओरल रिहाइड्रेशन सॉल्यूशन, ठीक है। इसको लेकर बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट सामने आई थी। जिस साइंटिस्ट ने इनका निर्माण किया था उनकी पिछले साल मृत्यु हो गई। तो बात करेंगे ORS के बारे में। Very very important simple general topic है। इस तरह के टॉपिक्स UPSC बहुत पसंद भी करता है। नंबर 2 पे बात करेंगे स्मॉल मॉड्यूलर रिएक्टर्स के बारे में। ये कितनी वो मात्रा होती है, कितना वो कैपेसिटी होती है जब किसी न्यूक्लियर रिएक्टर को स्मॉल रिएक्टर कहा जाता है, बस इतना ही बताऊंगा, दैट्स इट। नंबर 3 पे बात करेंगे हाइपरलूप सिस्टम के बारे में। आईआईटी मद्रास से एक इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट सामने आई regarding this particular hyperloop system और इसकी जो साइंस होती है उसको समझेंगे again in a very very quick span. उसके बाद दोस्तों 3 चीजें डिस्कस करूंगा, तीनों चीजें काफी सिमिलर हैं, geomagnetic storm, coronal holes, sunspots. In fact यही नहीं, मैं इसके साथ coronal mass ejection, coronal rain, solar wind, solar flare, ये सारी की सारी जो हमारे सन के साथ जुड़ी हुई टर्मिनोलॉजीज है ना, ये एक्सप्लेन करूंगा। कुछ ना कुछ सवाल इन 7 टर्मिनोलॉजीज में से डेफिनेटली हमें देखने को मिलने वाला है और मैं कल ही एनालिसिस भी होने वाली है, वहां पे देख लेना।
मोस्टली मैं सही हूँ कि इसमें से कोई ना कोई क्वेश्चन आपको डेफिनेटली मिलने वाला ही है। राइट, ORS की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों अक्टूबर 2022 अभी की खबर है, ज़्यादा पुरानी खबर नहीं है। Doctor Dilip Mahalanobis who pioneered the proper practical emergency use of ORS commonly known by its abbreviation ORS, ये इनका रिसेंटली मृत्यु हुई थी। ORS researcher doctor Dilip Mahalanobis passes away in Kolkata. ये दोस्तों ORS की फुल फॉर्म क्या है? ओरल रिहाइड्रेशन सॉल्यूशन के नाम से इसको पॉपुलरली जाना जाता है। वो हरे रंग का पाउच आपने देखा होगा, उसके ऊपर बल्कि ये भी लिखा गया है कि WHO द्वारा प्रमाणित, क्योंकि WHO ने भी उसको सर्टिफाई किया हुआ है। नाउ इसकी बैक स्टोरी काफ़ी इंटरेस्टिंग है। 1971 के आसपास की बात है जब डॉक्टर दिलीप जो है ये काम कर रहे थे रिफ्यूजी कैंप्स में during the 1971 Bangladesh liberation war, जब वो ORS के इस आइडिया को सामने लेकर आए थे। बेसिकली ORS का आइडिया सामने कैसे आया था, उन्होंने देखा कि बहुत सारे लोगों को जिनको ये डायरिया की दिक्कत हो रही है या फिर जिनको लूज स्टूल्स की दिक्कत हो रही है, उनको कैसे ठीक किया जा सकता है। जब उन्होंने ये वाला सोल्यूशन उनको दिया तो काफ़ी रिलीफ लोगों को मिलने लगा और उसी के बाद ये वाली चीज़ एक प्रॉपर स्टैंडर्डाइज चीज़ बन गई। बल्कि इसका रिकग्निशन जो है इनको 2002 में जाकर मिला। Doctor Dilip along with doctor Nathaniel Pierce was awarded the Paulin prize by Columbia University, जो कि पीडियाट्रिक्स में ऑलमोस्ट जो है वो आपका considered the equivalent of Nobel prize in paediatrics जो है उसके बराबर का कहा जाता है। तो ये इनको उस अवार्ड से भी सम्मानित किया गया था। बल्कि 1971 में जब ये निर्माण हुआ तो उसके चार साल के बाद ही WHO and UNICEF ये ORS का इस्तेमाल करते आ रहे हैं कि डिहाइड्रेशन को ट्रीट करने के लिए अगर आपको डायरिया की वजह से डिहाइड्रेशन हुआ है तो ये वाला ORS solution आप लोग ले सकते हैं। ये it is commonly use in countries with limited access to clean water और अदर हाइड्रेशन ऑप्शंस। इनफैक्ट इसमें अगर आप इसको नॉर्मली भी पी लेंगे, अगर आपको वैसे ही कभी लगे कि डिहाइड्रेशन हो रही है तो वैसे भी काफ़ी हेल्पफुल होता है, काफ़ी एनर्जी भी आपको इसमें मिल जाती है। ORS की बात कर लेते हैं, इसके पीछे की साइंस क्या है कि क्यों ये आपके डायरिया को या डिहाइड्रेशन को ट्रीट करने में हेल्प करता है। ये दोस्तों मिक्सचर है ऑफ इलेक्ट्रोलाइट्स एंड कार्बोहाइड्रेट्स। बड़ी ही सिंपल शब्दों में कहें तो नमक और चीनी का मिक्सचर है, लेकिन कुछ इस तरीके से बनाया गया है कि बॉडी में इसकी एब्जॉर्प्शन काफ़ी बेटर हो जाती है। So ORS is a mixture of electrolytes and carbohydrates in जो कि शुगर के फॉर्म में होती हैं, जिनको कि पानी में आपने डिजोल्व करना है। अब जब आपके बॉडी में डिहाइड्रेशन, डायरिया, वॉमिटिंग हो रही है, गैस्ट्रोएंटराइटिस हो रहा है, तो बहुत सारा सॉल्ट, बहुत सारा पानी आपकी बॉडी बॉडी में से लूज आउट हो जाता है। जो इलेक्ट्रोलाइट्स इसके अंदर हमें देखने को मिलते हैं ना सॉल्ट्स के रूप में, वो कोई ऐसे नहीं रैंडम सॉल्ट्स नहीं है, they are potassium and they are sodium. तो ये जो कि हमारी बॉडी को रिक्वायर्ड होते हैं ताकि हमारी बॉडी की जो गट लाइन है वो प्रिजर्व्ड रहे, ताकि हमारी बॉडी के जो अंदर जो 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 भी खाना है वो डायरेक्टली सारा इमीडिएटली इजेक्ट ना होता जाए, तो इसीलिए इस तरह के इलेक्ट्रोलाइट्स हमारी बॉडी को ज़रूरत पड़ती है। ये कंपोनेंट्स क्या करते हैं कि वंस आपकी बॉडी में ये कंपोनेंट्स आ गए, उसके बाद फिर आपकी बॉडी में खाने का अब्जॉर्प्शन, फ्लूइड का अब्जॉर्प्शन काफ़ी बेटर हो जाता है, वो डायरेक्टली ड्रेन आउट नहीं होता डायरिया के माध्यम से या वॉमिटिंग के माध्यम से। These components maximum the absorption in the gastrointestinal tract. The gastrointestinal tract relies on the sodium glucose co transporters, ठीक है, इसको SGLTs कहा जाता है, जो कि बेसिकली कैरियर प्रोटीन्स होते हैं हमारे इंटेस्टाइन में, ठीक है। ये को ट्रांसपोर्टर्स सब्सटेंस को मूव करते हैं अक्रॉस मेम्ब्रेन, अक्रॉस मेम्ब्रेन ताकि हर टिश्यू तक आप हमारा जो एनर्जी है वो पहुंचती रहे। तो स्पेसिफिकली क्या होता है, SGLTs जो है they pair together sodium and glucose transport in the small intestine, this allow glucose to increase absorption of fluids. तो यहां पर क्योंकि आपको सोडियम चाहिए इसीलिए पहले आपको सोडियम दिया जा रहा है, इसीलिए आपको ग्लूकोज दिया जा रहा है, सो that वो दोनों चीजें बेसिकली को ट्रांसपोर्टेशन में हेल्प कर सकें, आपके इंटेस्टिन तक जो भी खाना है उसका अब्जॉर्प्शन हो सके। Additionally sodium needs glucose to be properly absorbed, therefore ORS contains both glucose and sodium. आपका जो ग्लूकोज है वो शुगर के तौर पे है, जो सोडियम है वो बेसिकली दोस्तों सॉल्ट के तौर पे है। ये वाली साइंस बनाई गई थी जिसके चलते इस ORS को डिजाइन किया गया था। अगले टॉपिक की बात करें, we are talking about small modular reactors. Very very small topic, छोटा सा टॉपिक है। अगस्त 7 2022 को सुर्खियों में आया था, अभी जस्ट थोड़े दिन पहले दोबारा सुर्खियों में आया है, क्योंकि इंडिया ने ये मानना शुरू कर दिया है कि अगर हमें हमारी एनर्जी डिमांड्स को मीट करना है तो बेसिकली हमें बड़े बड़े न्यूक्लियर रिएक्टर्स बनाने की आवश्यकता से ज़्यादा छोटे छोटे न्यूक्लियर रिएक्टर्स बनाने की आवश्यकता है। कारण उसके पीछे दो हैं, एक तो इसमें कॉस्ट कम आती है और दूसरा सबसे बड़ा कारण यह है कि ये जल्दी से बन सकते हैं, जिसकी वजह से जो हमने हमारे लोकल थर्मल पावर प्लांट्स बने हुए हैं जो कि पूरे इंडिया में फैले हुए हैं, उनको हम लोग जल्दी से रिप्लेस कर पाएंगे। एंड न्यूक्लियर एनर्जी वैसे भी ग्रीन एनर्जी होती है, तो हमारे जो एनवायरमेंटल बेनिफिट्स हैं वो भी हम यहाँ से ले पाएंगे। So recently Niti Aayog member suggested for focusing on setting up small modular reactors as it would help meet the country's energy needs and also in replacing aging thermal power plants. Agenda समझ गए कि क्यों करना चाहते हैं, हमारी नीड को पूरा करना है और साथ में हमारे थर्मल पावर प्लांट्स को रिप्लेस करना है। एक बड़ा न्यूक्लियर पावर प्लांट बनाना काफ़ी ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग है, बहुत खर्चा आता है, और लेकिन छोटे न्यूक्लियर रिएक्टर्स, छोटे स्मॉल मॉड्यूलर रिएक्टर्स बनाना उतना ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग नहीं है। ये जो स्मॉल मॉड्यूलर न्यूक्लियर रिएक्टर्स हैं ये एडवांस न्यूक्लियर रिएक्टर्स होते हैं which have a power capacity limitation है, 300 मेगावाट पर यूनिट की लिमिटेशन है। ये चार्ट देख लो, बड़ा सिंपल है। जो दोस्तों लार्ज कन्वेंशनल रिएक्टर्स होते हैं 700 प्लस मेगावाट की इनकी कैपेसिटी होती है, स्मॉल की अप टू 300 होती है, और एक माइक्रो रिएक्टर्स भी हैं जो कि इन थ्योरी माने जाते हैं, अप्रॉक्सीमेटली 10 मेगावाट वाली कैपेसिटी रखने वाले ये रिएक्टर्स होते हैं। ये IAEA जो कि इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी है, उसके अनुसार कम से कम 70 से भी ज़्यादा एसएमआर के कॉन्सेप्ट्स चल रहे हैं अंडर डेवलपमेंट इन 18 कंट्रीज। मतलब कि अलग अलग देश, 18 ऐसे देश हैं जो कि इसकी डेवलपमेंट को कॉन्सेप्चुअलाइज करने की कोशिश कर रहे हैं। IAEA के बारे में वैसे तो आप जानते ही होंगे, इसका मुख्यालय वियना ऑस्ट्रिया में है और इसको दोस्तों atoms for peace and development संस्था भी कहा जाता है और ये भी यूएन की फैमिली में ही आती है। इसको एस्टैब्लिश किया गया था 1957 में, ठीक है। तो ये वाली बॉडी के बारे में भी सवाल पूछा जा सकता है और एसएमआर के बारे में भी आपसे सवाल पूछा जा सकता है। एडवांटेजेस मैंने बता दिया, अफोर्डेबल है। इसके देखिए बने बनाए यूनिट आ जाएंगे। आपने एक बना बड़ी फैक्ट्री बनाई, एसएमआर का यूनिट बना दिया, उसको ट्रांसपोर्ट करना शुरू कर दिया, शिप करना शुरू कर दिया, जाकर के साइट पे केवल इंस्टॉल करना है। सेविंग वही, सबसे पहले तो सेविंग इन कॉस्ट होगा and obviously saving in time भी आपको देखने को मिलेगा। अच्छा, location, basically SMR can be sited on locations not suitable for larger nuclear plants. ये भी इसका सबसे अच्छी बात है कि भाई आपको बड़ी बड़ी लोकेशन भी नहीं चाहिए, इसीलिए इसकी जो बातचीत है वो बहुत ज़्यादा बड़े ढंग से करी जा रही है। नेक्स्ट टॉपिक की बात करते हैं, हाइपरलूप सिस्टम। बेसिकली क्या हुआ था, खबर काफ़ी पुरानी है और हाइपरलूप को लेकर ना क्वेश्चन एक्सपेक्ट काफ़ी साल से कर रहे हैं लेकिन आया नहीं है, तो बस ब्रीफली बात कर लेते हैं। पिछले साल जस्ट Prelims के पहले इसको लेकर खबर आई थी। IIT Madras railways collaborate to develop made in India hyperloop system. तो इंडियन रेलवेज कोलैबोरेट कर रही है आईआईटी मद्रास के साथ for the development of indigenous, कि हमें हमारा घरेलू make in India hyperloop system चाहिए। इसकी जो टीम है ना, जो कि आईआईटी मद्रास ने बनाई है, इसका नाम है आविष्कार हाइपरलूप, बल्कि I think कोई सेंटर ऑफ एक्सीलेंस वगैरह भी बनाया गया है। खैर, नाउ हाइपरलूप है क्या चीज़, बड़े सिंपल से तरीके से आपको समझा देता हूँ। तो देखिए, जैसे हमारी नॉर्मल ट्रेन होती है, उसके बाद बुलेट ट्रेन होती है। बुलेट ट्रेन क्या है, बेसिकली तेजी से चल रही है as compare to normal train, speed काफ़ी ज़्यादा है। लेकिन हाइपरलूप के केस में ये लोग क्या कहना चाह रहे हैं कि बेसिकली जो आपका ट्रेन का पूरा का पूरा बोगी है, जो कंपार्टमेंट है ना, वो एक वैक्यूम ट्यूब के अंदर जाएगा। कंप्लीट वैक्यूम नहीं होता, मतलब उसमें प्रेशर काफ़ी कम होता है, कंप्लीट एग्जैक्टली जीरो प्रेशर नहीं होता। Vacuum tube has an area of low pressure inside it. उसके थ्रू जब आप जाते हैं तो रेजिस्टेंस नहीं फेस करना पड़ता। तो ये जो है, ये देखिए, ये ऊपर वाली ट्यूब है दोस्तों, ये उसके अंदर आपका पॉड बना हुआ है, ये उसके अंदर आपका पॉड बना हुआ है जो कि उसके अंदर ट्रांसपोर्ट होने वाला है। तो ये यहाँ पर आपको जो रेजिस्टेंस है वो काफ़ी ज़्यादा गिर जाएगा, वो आपका, क्योंकि प्रेशर काफ़ी रिड्यूस कर दिया गया है। इसमें जो स्पीड आप अटेन कर सकते हैं वो 1200 किलोमीटर प्रति घंटे के आसपास की स्पीड को अटेन किया जा सकता है। ठीक है, क्यों ये इतना इंटरेस्टिंग है? सबसे बड़ा फैक्टर आता है कॉस्ट का। देखिए, बुलेट ट्रेन की कॉस्ट बहुत आती है और ये जो बुलेट ट्रेन की कॉस्ट है ना, कहा जाता है 40 मिलियन डॉलर पर किलोमीटर की कॉस्ट आती है to build a जो जो क्या कहते हैं हाइपरलूप सिस्टम को बनाने में कॉस्ट आती है। लेकिन अगर आप हाई स्पीड ट्रेन बना रहे हैं वहां पर खर्चा ऑलमोस्ट दोस्तों दो गुना के आसपास आता है। तो ये जो हाइपरलूप का कॉन्सेप्ट है ये टेस्ला के जो फाउंडर हैं एलॉन मस्क, उन्हीं का आइडिया था, उन्हीं का ब्रेन चाइल्ड है कि हमें ये करना चाहिए बिकॉज ये आपकी हाई स्पीड ट्रेन को बड़ी जल्दी से रिप्लेस कर सकते हैं, खर्चा भी काफ़ी कम है। लेकिन ये चीज़ें अभी तक हुई नहीं है बिकॉज अगेन ये चीज़ें कुछ चीज़ें थियोरेटिकली बहुत सही लगती हैं लेकिन प्रैक्टिकली उतनी सही नहीं लगती हैं। तो ये ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम है where a pod like vehicle is propelled through a near vacuum. देखिए कंप्लीट वैक्यूम नहीं है, फिर से बोलूंगा it is not complete vacuum, near vacuum है, प्रेशर काफ़ी कम होता है। Near vacuum tube connecting cities at speeds matching that of an aircraft. तो ऑलमोस्ट जैसे एयरक्राफ्ट की स्पीड होती है ना, जो कि अगेन इतनी नहीं होती, वो भी हज़ार किलोमीटर प्रति घंटे के आसपास की ही होती है, तो वो भी आप उसको मैच कर पाएंगे, उसको एक्सीड ही कर पाएंगे। और अल्टीमेटली फायदेमंद ये भी है कि रिन्यूएबल एनर्जी पे चल जाएगा, सोलर पे चल जाएगा, है ना, उसके बाद विंड पावर पे चल जाएगा, रीजनरेटिव ब्रेकिंग ये भी इस पे चल जाएगा, जिसमें कि आपका फ्यूल का खर्चा होता ही नहीं है। तो ये आ, सारे के सारे एडवांटेजेस हैं जो कि हाइपरलूप के हमें देखने को मिल जाते हैं। Now coming to the most important topic of this lecture, जिसमें कि मैं आपके साथ छः से सात टर्म्स हैं दोस्तों जो कि सन के साथ संबंधित हैं, सारी अभी अभी सुर्खियों में आई हैं, आपको दिखा भी देता हूं। ये देखिए मार्च तेईस दो हज़ार तेईस, earth hit by severe solar storm much stronger than expected. ये क्या है? जियोमैग्नेटिक स्टॉर्म, इसको आप लोग सोलर स्टॉर्म भी कह देते हैं। तो ये सोलर स्टॉर्म आई है, ठीक है। अब ये क्या चीज़ है? उसके बाद ये वाली खबर देखिए, पिछले साल नवंबर 2022 की है। सन की एक फोटो सामने आई थी, सन उसमें स्माइल कर रहा था, जैसे वो आपके फोन में इमोजी होती है ना, इस तरीके से इमोजी, तो वैसे ही सन की ये वाली फोटो सामने आई थी। ये क्या चीज़ है? इसको दोस्तों कोरोनल होल्स कहा जाता है। ये कोरोनल होल्स क्या चीज़ है? उसके बाद ये चीज़ समझ सामने आई थी जो कि अगेन 23 जून 2022 की जायंट सनस्पॉट। ये तो आपने खैर सुना होगा, काफ़ी पुराना आइडिया है। सनस्पॉट्स जो हैं वो कई सारे सनस्पॉट्स हैं जो कि आपको सन के सरफेस पे देखने को मिलते हैं। नाउ इनमें ना कंफ्यूजन है कि पहले तो ये सोलर स्टॉर्म और सोलर विंड में क्या फ़र्क है, सोलर फ्लेयर में क्या फ़र्क है, उसके बाद ये कोरोनल होल्स में, सनस्पॉट्स में क्या फ़र्क है, वो भी तो वैसा ही है। ये देखिए कोरोनल होल जो है ये भी ऐसे काला काला है, और ये जो एक्चुअली जो सनस्पॉट्स होते हैं ये भी काले काले ही होते हैं। ये छोटा आपको इमेज दिखाया गया है, इसमें क्या फ़र्क है, ये सारी कहानी आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ to better understand these things. अगर कहीं क्वेश्चन आता है तो गलती नहीं करनी है। Now talking about geomagnetic storm, इसको लेके वार्निंग क्या थी पहले वो देख लीजिए। Earth hit by severe solar storm much stronger than expected. अब ये सिवियर जो वर्ड है ना, ये असल में ऐसे ही मजे मजे में इस्तेमाल नहीं किया गया है दोस्तों। जो सोलर स्टॉर्म्स हैं इनकी कैटेगराइजेशन करी गई है और इसकी वार्निंग के हिसाब से कैटेगराइजेशन करी गई है, इसकी इंटेंसिटी के हिसाब से। G one, G two, G three, G four, G five. ये माइनर है, ये मॉडरेट है, ये स्ट्रॉन्ग है, ये सिवियर है जो कि इस बार आई थी, और ये दोस्तों एक्सट्रीम है। क्योंकि सिवियर आई थी इसका मतलब जी फोर वाली कैपेसिटी इंटेंसिटी वाली सोलर स्टॉर्म धरती तक आई थी। तो ये बेसिकली आपने समझना, इसके अंदर जाने की आवश्यकता नहीं है इतना, बस ये समझ लीजिए कि काफ़ी सिवियर कैटेगरी की आई थी, सिवियर कैटेगरी जी फोर वाली कैटेगरी की सोलर स्टॉर्म धरती पे आई थी। नाउ इसका इंपैक्ट क्या है? इंपैक्ट दोस्तों वही होता है कि देखिए अगर आपका कोई हाई फ्रीक्वेंसी रेडियो ब्रॉडकास्ट है वो डिसरप्ट हो सकता है, ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम डिवाइसेस जो जीपीएस डिवाइसेस वाली जो सैटेलाइट्स होती हैं वो डिसरप्ट हो सकती हैं, सैटेलाइट इलेक्ट्रॉनिक्स डैमेज हो सकती हैं, पावर सप्लाई अफेक्ट हो सकती है धरती पे वगैरह वगैरह। इस तरह के इंपैक्ट्स हमें देखने को मिलते हैं। नाउ ये वार्निंग किसने दी थी? N O double A, National Oceanic and Atmospheric Administration का जो ये इंस्टीट्यूशन है इसके द्वारा ये वाली वार्निंग दी गई थी। They issued two geomagnetic storm watches, ठीक है, तो ये वार्निंग को इस तरीके से कहा जाता है। नाउ ये हो क्या रहा है ये हमारे लिए समझना जरूरी है। जियोमैग्नेटिक स्टॉर्म दोस्तों कुछ नहीं है, it is a disturbance in the earth's magnetosphere. असल में इसको समझने के लिए हम सन तक नहीं जा रहे, हम इसके इंपैक्ट से इसको समझ रहे हैं। अर्थ का जो मैग्नेटोस्फेयर है, यानी कि अर्थ के आसपास का जो एरिया है जो कि हमारी मैग्नेटिक फील्ड से कंट्रोल होता है, वहां पर जब हम कोई डिस्टर्बेंस देखते हैं तो बोलते हैं कि ये प्रोबेबली जियोमैग्नेटिक स्टॉर्म की वजह से हुआ है, ठीक है ना। So when coronal mass ejections collide with the earth it causes GMS. असल में जो फिनोमेना सन पे हो रहा है वो आपका सीएमई का है। ये सीएमई का फिनोमेना जब धरती पे आकर के आपकी मैग्नेटिक फील्ड के साथ इंटरफेयर करता है तो देखिए इसके नाम में जियो आ गया, हीलियो नहीं है, जियो मतलब धरती, तो जियो मैग्नेटिक स्टॉर्म का नाम दे दिया गया है। अब ये कोरोनल मास इजेक्शन क्या चीज है, ब्रीफली सुन लो। ये significant ejection of magnetic field है, मतलब कि सन की मैग्नेटिक फील्ड उससे उससे बाहर आ रही है और उसके साथ बहुत सारा प्लाज्मा भी बाहर आ रहा है जो कि सन के कोरोना से उसके हीलियोस्फेयर में चला गया है। जैसे धरती का एटमॉस्फेयर है वैसे सन का हीलियोस्फेयर है। तो ये मान लीजिए सन है, यहाँ से दोस्तों कुछ सामान निकला, प्लाज्मा निकला, मैग्नेटिक फील्ड निकली, यहाँ से इसके हीलियोस्फेयर में आ गया। वो पहुंचते पहुंचते हमारे धरती का ये जो मैग्नेटिक फील्ड था यहाँ पर आकर के उसमें इंटरफेयर कर रहा है, तो ये मैग्नेटोस्फेयर में आकर इंटरफेयर किया, then it becomes a geomagnetic storm. यहां से क्या नाम से निकला था? यहां से निकला था सीएमई से, धरती तक पहुंचते पहुंचते वो जियोमैग्नेटिक स्टॉर्म बन गया है। समझ आ गई बात? नाउ इसको बल्कि आप कंपैरिजन भी समझ लो और भी चीजें आसान हो जाएंगी। ये देखिए सोलर विंड, सोलर फ्लेयर और साथ में मैं आपको कोरोनल रेन और कोरोनल मास इजेक्शन भी समझा देता हूं। तो बेसिकली सोलर विंड क्या चीज है? सोलर विंड अगेन ये it is a gusty stream of material that flows from the sun in all directions. तो भाई ये सन है, ये सारी डायरेक्शंस में सोलर विंड्स चलती रहती हैं, नॉन स्टॉप चलती रहती हैं, कैरिंग सन की magnetic field into the space. Sun की जो मैग्नेटिक फील्ड है वो स्पेस में जाती रहती है, ठीक है। While it is much less dense than wind on earth, it is much faster, blowing at speeds of 1 to 2 million miles per hour. Solar wind is made of charged particles, electrons होते हैं, which interact with each other and also the sun's magnetic field. तो इसके अंदर charged particles होते हैं, ये हमने establish कर लिया है।
अब भाई सोलर फ्लेयर क्या चीज़ है? तो solar flare are energetic bursts of light and particles triggered by the release of magnetic energy on the sun. अब आप कहेंगे यहाँ पर भी मैग्नेटिक फील्ड निकल के आ रही थी, यहाँ पर भी तो मैग्नेटिक एनर्जी ही निकल कर आ रही है। फ्लेयर्स, लेकिन फर्क क्या होता है दोस्तों, फ्लेयर्स जो है ना वो बहुत ज्यादा पावरफुल होती हैं। Flares are by far the most powerful explosions in the solar system with energy releases compared to billions of hydrogen bombs. The energy particle accelerated by flares travel nearly at the speed of light and can travel the 93 million miles between sun and earth in less than 20 minutes. तो these are very very powerful, ठीक है, बस यही फर्क है, इनकी पावर में फर्क है। और सोलर फ्लेयर्स जो है जनरली हमें बहुत कॉमनली देखने को मिलते भी नहीं हैं, लेकिन सोलर विंड्स तो हमें देखने को मिलते रहते हैं, आम फिनोमिना है। जैसे धरती पे विंड्स चलते रहते हैं चलते रहते हैं, सोलर विंड्स जो हैं वो दोस्तों आम फिनोमिना है, लेकिन फ्लेयर आम फिनोमिना नहीं है। तो इसमें कैपेसिटी का फर्क है। Talking about coronal mass ejection, मैंने आपको समझा दिया, वो भी क्या हो रहा है, लार्ज क्लाउड्स हैं of solar plasma and magnetic field जो कि सन से निकल रहे हैं, release into space after a solar eruption. ये जब स्पेस से निकलते हैं, जब ये धरती पे आकर के धरती की मैग्नेटिक फील्ड से कोलाइड करते हैं, तो फिर क्या कॉज करते हैं, जियोमैग्नेटिक स्टॉर्म कॉज करते हैं, जियोमैग्नेटिक डिस्टर्बेंस कॉज करते हैं। इसके साथ संबंधित एक टर्म है कोरोनल रेन की। डोंट गेट कंफ्यूज्ड। मान लीजिए कि ये धरती, ये सन है दोस्तों, सन से कुछ कोरोना निकला लेकिन वो ज्यादा आगे नहीं जा पाया, वापस आकर के गिर गया, इस तरीके से गिर गया, तो ये कोरोना रेन है। Coronal rain is made of giant globes of plasma that drip from the sun's outer atmosphere back to its surface. It occurs when particular conditions such as magnetic field and local heating events in the corona cause the plasma globes there to become cooler and denser than their surroundings, making them rain down. तो ये यहाँ पे होते हैं, नीचे आ जाते हैं, नीचे आ जाते हैं। ऐसा नहीं कि यहाँ से जाकर ही नीचे आएंगे, ये यहाँ से ऐसे नीचे आ जाते हैं। तो ये वहां पे एक तरीके से रेन हो रही है प्लाज्मा की, तो उसको कोरोनल रेन कहा जाता है। कोरोनल रेन एंड इजेक्शन, नाम का ही फर्क है, रेन वहीं पे हो रही है, इजेक्शन सन से बाहर हो रही है, ये डिफरेंस है। Now talking about coronal hole and sunspot, ये तो दोनों हमने इसी साल देखे हैं। सनस्पॉट्स के केस में क्या हुआ, या सॉरी कोरोनल होल्स के केस में क्या हुआ, नासा की solar dynamic observatory observe the phenomena of coronal holes in ultraviolet light. ये काफी इंपॉर्टेंट है जानना। कोरोनल होल्स को देखने के लिए आपको यूवी लाइट का इस्तेमाल करना पड़ता है, जो हमारा पूरा का पूरा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम है ना, अगर आप यूवी लाइट का इस्तेमाल नहीं करेंगे तो आप कोरोनल होल्स को विटनेस ही नहीं कर पाएंगे, क्योंकि ये इनविजिबल है हमारी आईज को। अब कोरोनल होल्स क्या है, ये दोस्तों सन के सरफेस पे वो वाले इलाके हैं, please listen to me very very carefully, from where fast solar wind gushes into the space. अभी देखा हमने सोलर विंड्स आ रही हैं, जहां से सोलर विंड्स स्पेस में जाती हैं ना, वो असल में इन्हीं से शुरू होकर जाती हैं, कोरोनल होल से शुरू होकर जाती हैं। लेकिन because they contain little solar material they have lower temperatures. जो कोरोनल होल है वहां पर एक तरीके से छेद बना हुआ है, तो वहां पर सोलर मटेरियल कम है, सोलर मटेरियल कम है तो टेम्परेचर भी कम है और इसीलिए ये काफी ज्यादा काले लगते हैं, डार्कर लगते हैं। These holes can cause a solar storm on the earth. वही अब होल से निकली सोलर विंड, सोलर विंड पहुंच गई आपकी धरती तक, धरती तक आएगी तो फिर वो सोलर स्टॉर्म कर सकती है, वही geomagnetic storm, as they release a complex stream of solar winds. तो ये पॉसिबिलिटी है। ये फोटो थी, यहाँ से बाहर आएगा, यहाँ से सामान बाहर आएगा, ये सारा जो सामान बाहर आ रहा है सोलर विंड्स हैं दोस्तों, ये सारी सोलर विंड्स हैं जो कि आगे जाकर के धरती में आकर इंटरफेयर कर सकती हैं। अब कोरोनल होल से भी आपकी सोलर विंड्स निकल रही हैं और कोरोनल मास इजेक्शन जो हमने अभी अभी पढ़ा वहां से भी सोलर विंड्स आपकी एक तरीके से वो कोरोनल मास इजेक्शन है वो भी आगे जाकर के धरती में इंटरफेयर कर रही हैं, तो वो भी एक तरीके की सोलर विंड्स हैं, लेकिन बस नाम का फर्क है क्योंकि ये होल्स में से आ रही हैं, ये कोरोनल मास इजेक्शन ही है। सेकेंड चीज क्या है, सनस्पॉट्स। सनस्पॉट्स में इन्होंने क्या देखा कि एक सनस्पॉट है A R three zero three eight जिसका साइज ऑलमोस्ट दो गुना हो गया in the span of twenty four hours. Sunspots क्या होते हैं? Sunspots are areas which appear dark on the surface of the sun. They appear dark because they are cooler than other parts of the sun's surface. तो ये डार्क क्यों लग रहे हैं? बिकॉज ये सन के सरफेस के बाकी हिस्सों से ठंडे होते हैं। ठंडे दोस्तों कोरोनल होल्स भी होते हैं, क्योंकि मैंने बताया सोलर मटेरियल नहीं है तो they have lower temperatures. Same goes for sunspots, ये भी ठंडे होते हैं। They are relatively cool as they form at areas where magnetic fields are particularly strong and thus keeping some of the heat within sun from reaching the surface. तो ये यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड काफ़ी स्ट्रांग है, तो जो सन के अंदर की हीट है ना वो सन के सरफेस तक नहीं आ पाती, इसीलिए ये आपके सन स्पॉट्स हैं। Magnetic field lines near sunspots can cause a sudden explosion of energy called a solar flare. अब समझे आप डिफरेंस कि यहां से निकलने वाला, होल से निकलने वाला जनरली सोलर विंड होता है, लेकिन यहां से निकलने वाला अगर होगा तो सोलर फ्लेयर होगा। क्यों? क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड साथियों बहुत ज्यादा स्ट्रांग है। This is the difference. तो coronal hole, patch of the sun's atmosphere, much lower density, केवल अल्ट्रावायलेट में दिखता है, डार्क स्प्लॉचेस होते हैं, ठीक है। यहां से आपके सोलर विंड्स निकल सकते हैं। देखिए high stream, high speed stream of solar wind निकल सकता है। Sunspots, cooler regions on the sun's visible surface caused by concentration of magnetic field lines, visible component of active regions, और यहाँ से number of sunspots goes up and down because यहाँ पर ये भी है सनस्पॉट्स बढ़ते रहते हैं, कम होते रहते हैं। सन का जो एक नेचुरल 11 ईयर साइकिल है, सन साइकिल कहा जाता है इसे, तो वो चलता रहता है, उसके अकॉर्डिंग ये ऊपर नीचे होते रहते हैं। समझ आ गई ये छह की छह terms, coronal hole, sunspot, solar wind, solar flare, आपको बता दिया मैंने। Coronal rain, coronal mass ejection, कुछ ना कुछ डेफिनेटली इसमें से पूछा जा सकता है। All right, this was my time. मैं एक और वीडियो लेकर आऊंगा बहुत ही जल्द, उसमें कुछ और टॉपिक्स को भी डिस्कस किया जाएगा। जाने से पहले बताना चाहूंगा कि कल हमारे चैनल पे आपको मिलने वाली है UPSC CSE prelims की कंप्लीट एनालिसिस। अगर ज्वाइन नहीं किया है तो डेफिनेटली ज्वाइन कीजिए हमारे चैनल को। और बाकी अगर आप अगले साल के लिए तैयारी कर रहे हैं तो टेस्ट सीरीज में एनरोल कर सकते हैं। Pathfinder की टेस्ट सीरीज prelims की 3000 में है और मेंस की 2500 में अवेलेबल है। आपको इसमें कंप्लीट टेस्ट अवेलेबल करवाए जाएंगे। Thank you so much for listening, stay tuned and.